हेलो फ्रेंड्स, वेलकम. इस वीडियो में आज हम बनाएंगे 3d building isometric view. उसके लिए हमारे पास कुछ बेसिक से shapes होने चाहिए, जैसे कि front side wall, left wall या right wall, parapet wall. Ground बनाने के लिए हमें या तो रोड का कोई एक सिंबल या रोड का एक डिज़ाइन हम बनाना पड़ेगा एक नॉर्मल, आर्ट बोर्ड पे। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि भी जो रिक्वायरमेंट है 3d building के लिए, आइसोमेट्रिक व्यू के लिए, वो स्टफ हम कैसे बनाएंगे। सबसे पहले मैं लेता हूँ फ्रंट वॉल के लिए ऐसा कुछ भी एक शेप बनाता हूँ। कलर चाहे तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। कलर मैं 90% इसका मैं ब्लैक दे देता हूँ। सेकंड एक और इसका साइड वॉल बनाने के लिए एक और मैं इसको डुप्लीकेट करता हूँ। डुप्लीकेट करने के लिए ऑल्ट के साथ में मैंने इसको ड्रैग किया है और इसको मैं थोड़ा आधा पार्ट करता हूँ कि ये वाला साइड वॉल के लिए मुझे बनाना है। साथ ही साथ में मैं चाहता हूँ कि दरवाजे, खिड़कियाँ इसी पर ही मैं दिखाना चाहता हूँ। ये फ्रंट, फ्रंट वॉल में और साइड वॉल में एक विंडो वगैरह डिस्प्ले करना चाहें तो वैसा हम बना सकते हैं। एक और है कि साइड में जो और कोई बिल्डिंग्स अगर बनानी हो तो उसके लिए भी मैं कुछ एक बेसिक सी डिज़ाइन क्रिएट कर देता हूँ, कलर वाइट कर देता हूँ एंड then एक ग्रिड बना देता हूँ रेक्टेंगुलर एंड लाइनर। थोड़ा सा इसको और बढ़ा देते हैं ताकि ये तीन का ग्रिड इसमें बन जाए, तीन कॉलम। देन ऑल्ट के साथ ड्रैग करके कंट्रोल डी, इस तरह से एक बिल्डिंग का दिखाने के लिए मुझे ये बनाना होगा। आउटलाइन सबकी नन कर देते हैं, नहीं चाहिए किसी की भी आउटलाइन। इसको पूरा ग्रुप कर देंगे, कंट्रोल जी, ग्रुपिंग देम। यहाँ मुझे डिस्प्ले कराना है एक डोर का सिंबल। डोर अगर मैं चाहूँ राउंडेड बनाना हो, उसका जो टॉप इसका जो हो लिंटल लेवल, तो यहाँ से कन्वर्ट करेंगे दोनों टूल को, दोनों एज को सेलेक्ट करके और अलाइन करेंगे एग्जैक्ट इसके सेंटर में। अलाइनमेंट का पैनल यहाँ से ओपन किया जाएगा शिफ्ट एफ सेवन की हेल्प से, और सेंटर लाइन हम इस तरह से इसको आपस में कर सकते हैं। इसे मुझे माइनस करना है तो मैं यूज करूंगा warp tool, sorry not warp tool, shape builder tool. तो शेप बिल्डर टूल की हेल्प से मैं इसको ऑल्ट के साथ में इसे माइनस कर दूंगा। देखिए माइनस किया तो क्या हुआ, ये ओरिजिनल मेन ऑब्जेक्ट ही डिलीट हो गया। मैं चाहता हूँ इस बैक ऑब्जेक्ट में नया ऑब्जेक्ट इसके साथ माइनस हो जाए, तो नाउ दोनों सेलेक्ट करेंगे इसके लिए और शेप बिल्डर टूल की हेल्प से माइनस जो चीज़ हमें हटानी है उस पार्ट में से उसको क्लिक कर देंगे। देखिए इस तरह से ये एक सिंबल बन गया डोर का, एक सिंपल सी एक बेसिक हमने क्रिएट किया। दूसरा मैं यहाँ पे इसमें विंडो दिखाना चाहता हूँ इस तरह से, हालांकि ये सिर्फ और सिर्फ क्लिप आर्ट के अकॉर्डिंगली बनाने के लिए काम में लिए जाते हैं। एग्जैक्ट डायमेंशन के साथ बनाना हो तो उसके लिए एप्लीकेशन डिफरेंट है जिनको हम देख सकते हैं, कर सकते हैं उसके अंदर। अब जैसे ये मैंने बनाया एक, इसको मैं माइनस करता हूँ, इन दोनों को इनके साथ शेप बिल्डर के साथ मैं माइनस करता हूँ। शेप बिल्डर टूल ऑल्ट के साथ इसे हम क्लिक कर देंगे, ये माइनस हो जाएगा। ये देखिए यहाँ अब कुछ भी नहीं है। एक मैं यहाँ पे वेंटिलेशन के हिसाब से अगर बनाना चाहूँ तो मैं बना सकता हूँ, या फिर मैं इसी को ही थोड़ा छोटा कर देता हूँ कि भी मुझे इसकी पैरापिट वॉल बनानी है तो इसको मैं यहाँ तक ले लेता हूँ इतना। और रेक्टेंगल टूल से अगेन इसी साइज का एक पैरापिट वॉल दिखाने के लिए मैं ऐसा बनाता हूँ, आ, एक शेप बनाता हूँ। इस शेप के अंदर मैं जैसे सर्कल बना कर के माइनस कर देता हूँ वेरियस, इसका थोड़ा सा डिजाइनिंग हल्का सा ग्रिड टाइप लुक देने के लिए। और ऐसे shift page up page down, control shift के साथ ब्रैकेट के थ्रू हम इनकी सीक्वेंस चेंज कर सकते हैं, सीक्वेंस चेंज कर सकते हैं ऑब्जेक्ट की। ये मैंने वाइट कर दिया कलर जिससे हमें पता लगे। और कंट्रोल डी ड्रैग करने के बाद में, ऑल्ट के साथ ड्रैग करने के बाद में कंट्रोल डी करते हुए इन सबको आपस में शेप मर्ज टूल से माइनस करा देता हूँ कि ये माइनस करना है, इस पार्ट को, इस पार्ट को माइनस करना है, इस पार्ट को माइनस करना है, जो जो माइनस करना है वो मैं यहाँ क्लिक कर देता हूँ। इनको भी माइनस करना है, तो ये एक ऐसा डिज़ाइन टाइप बन जाएगा। इसमें भी सेम चीज़ यही करना चाहता हूँ, या मैं इसी को भी डुप्लीकेट कर सकता हूँ, बट मैं चाहता हूँ सेम साइज का हो, तो उस कंडीशन में एक नया रेक्टेंगल बनाएंगे या इसी को control C and control F. Control F का मतलब होता है पेस्ट इन फ्रंट, और ड्रैग करेंगे जो डुप्लीकेट हुआ है हमारे पास, इसको वापस यहाँ तक ले आएंगे, इन ग्रिड की हेल्प से इसको साइज कर देंगे और सर्कल टूल से हम ये सर्कल बनाते हैं, इसी साइज का लेना है लगभग। देन ड्रैग करेंगे, हाइट हमने इसके बराबर नहीं लिए तो इसको हाइट को कंट्रोल करेंगे कुछ इस तरह से, एंड ऑल्ट के साथ ड्रैग करते हुए कंट्रोल डी डुप्लीकेट अलाइन। पहले हम इसको ग्रुप करेंगे, इस पीछे वाले ऑब्जेक्ट के साथ में इसको हम अलाइन करेंगे कुछ इस तरह से, आपस में इन सबको अलाइन कर देंगे। Control shift G to ungroup. अब इनको हमें माइनस करना है शेप बिल्डर टूल की हेल्प से। Shape builder tool minus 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 minus, इनको हम ऐसे हटा देंगे, तो ये एक हमारा और इसमें तैयार हो गया। यहाँ इसका कलर चेंज कर देता हूँ, सेलेक्ट करके इस पूरे पोर्शन का, इसमें आउटलाइन नन कर देते हैं, हमें आउटलाइन नहीं चाहिए, इसमें कलर चाहिए। कलर भी जो 90% दे रखा है इसको थोड़ा और लाइट कर देता हूँ और इसमें सिक्सटी फिफ्टी परसेंट कर देता हूँ, और यहाँ पे 80% में कलर कर देता हूँ ब्लैक का शेड का। और यहाँ पे अगर कोई एक विंडो दिखाना चाहें तो वो विंडो हम इसमें शो कर सकते हैं। कंट्रोल स्पेस बार से जूम करेंगे एंड जैसे यहाँ मिड में एग्जैक्ट कितना बड़ा एक ही विंडो में जैसे मान लीजिए शो करना चाहता हूँ, इसको इसके साथ सेलेक्ट करने के बाद में शेप बिल्डर टूल की हेल्प से माइनस करा देता हूँ ताकि हमें ग्रुप करने की ज़रूरत ना पड़े। इन सब में आउटलाइन नन कर देते हैं, सभी में आउटलाइन ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट कर देंगे, हटा देंगे इनके कलर को। कुछ इस तरह से हमने ये तीन तरह के शेप बनाए हैं इस आर्ट बोर्ड में, टू डी आर्ट बोर्ड में। रोड मैप बनाने के लिए मेरे को रोड बनाने के दिखाने के लिए मैं एक वर्टिकल का एक शेप बनाता हूँ और वाइट कलर के जो लाइंस होती हैं, पट्टी होती है, सेंटर पट्टी होती है, इसको मैं बना देता हूँ ऐसे एंड कलर फिल कर देते हैं यहाँ से। अलाइन सेंट्रली को मैं मल्टीपल टाइम डुप्लीकेट कर देता हूँ। पहले यहाँ ऊपर की तरफ लाता हूँ, यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, ऑल्ट के साथ ड्रैग करेंगे, शिफ्ट के साथ ये एग्जैक्ट स्ट्रेट करेगा इसको, देन कंट्रोल डी, इस पूरे को मैं ग्रुप कर देता हूँ, control G group them, duplicate करेंगे, इसको हम रोटेट कर देते हैं 90 डिग्री ऐसे हॉरिजॉन्टल, तो एक हॉरिजॉन्टल, एक लेफ्ट साइड और एक राइट साइड की रोड दिखाने के लिए मैं इसको ऐसे चेंज करता हूँ। अब हम आते हैं नए आर्ट बोर्ड लेते हैं या इसको एक नए आर्ट बोर्ड में शिफ्ट कर देते हैं। यहाँ से हम आर्ट बोर्ड टूल लेंगे। आर्ट बोर्ड टूल का मतलब होता है नया एक आर्ट बोर्ड बनाना और उसमें शिफ्ट करना जो भी हमने ऑब्जेक्ट बनाए हैं मेन से यहाँ ले आना। अब मेन में हम इस मेन का भी आर्ट बोर्ड चेंज कर सकते हैं, इसका लेआउट हम ऐसे थोड़ा सा चौड़ा कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, पेज का साइज बढ़ेगा बेसिकली इसमें, तो ये हम कस्टमाइज कर सकते हैं। अब बात आती है कि इसको हमें 3D building का रूप देना है, एक आइसोमेट्रिक व्यू बनाना है, 3D व्यू बनाना है, तो उसके लिए हम control shift I shortcut use करेंगे। इस कंट्रोल शिफ्ट आई की हेल्प से ये ग्रिड ऑन हो जाएगी। इसे कहते हैं perspective grid, isometric grid, perspective grid, जो कि काम आती है 3D ऑब्जेक्ट बनाने में, तो या आइसोमेट्रिक व्यू बनाने के काम आता है। तो यहाँ से ये जो सेंटर में नहीं आ रहा क्योंकि ये पेज का जो हमने ओरिएंटेशन ले रखा था, टॉल ले रखा था, और उसके बाद हमने आर्ट बोर्ड से इसकी साइज हमने चेंज की है, विड्थ चेंज की है, नॉट ओरिएंटेशन, इस वजह से ये बाय डिफॉल्ट वही चीज डिस्प्ले करेगा। तो हम यहाँ से क्या करते हैं कि ये जो आर्ट बोर्ड हमने बनाया है, इस आर्ट बोर्ड को जो कस्टमाइज है हमने बनाया है, नया बनाया है, इसको हम शिफ्ट कर देते हैं इधर, ताकि इसके साथ साथ ये सारे ऑब्जेक्ट भी शिफ्ट हो जाएं। और इस आर्ट बोर्ड को मैं चेंज कर देता हूँ, इसकी साइज मैं इसके बराबर कर देता हूँ। ऐसा नहीं है कि हम इस ग्रिड को चेंज नहीं कर सकते, इस ग्रिड की साइज को हम कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ से perspective grid टूल की हेल्प से इसको हम ऐसे चेंज कर सकते हैं। देखिए बढ़ा सकते हैं, ऊपर की तरफ बढ़ाना है ऊपर की तरफ बढ़ा सकते हैं इनकी ग्रिड्स को, और अगर साइड से हमें बढ़ाना है तो साइड से इस तरह से बढ़ा सकते हैं, इतना इतना लेना चाहे, कितना डीप में लेना चाहे उतना हम ऐसे बढ़ा सकते हैं। थोड़ा ऐसे ऊपर की तरफ रखना चाहे बिल्डिंग का व्यू हमें इसे ऐसे दिखाना चाहें तो इन ग्रिड की हेल्प से, ये जो पॉइंट्स है इनकी हेल्प से हम ये चीज़ शो करा सकते हैं। इसको पूरा ग्रिड को हम ऐसे मूव कर सकते हैं यहाँ से।
बाय दिस टूल, और ऐसा मूव करके हम इसकी ग्रिड को घटा बढ़ा सकते हैं। चलिए, तो अब हम इसमें काम करते हैं कि जो हमने ऑब्जेक्ट्स बनाए हैं उनको यहाँ शिफ्ट करते हैं। शिफ्ट करने का क्या तरीका है, हमें एक वैगन व्हील जो दिखाई दे रही है कंट्रोल शिफ्ट आई करने पर, इस वैगन व्हील में 1 पॉइंट, 2 पॉइंट एंड 3 पॉइंट, 3 पॉइंट दिखा रहा है, यानी कि left axis, right axis and bottom axis. तो यहाँ हमें पोजीशन जो बता रहा है ब्लू कलर, इट मीन्स ये लेफ्ट साइड की वॉल पर इसको फिट करेगा। तो हमें जो भी पोजीशन देनी है, लेफ्ट में देनी है तो लेफ्ट में हम इसको ड्रैग करेंगे, राइट में देनी है तो राइट में ड्रैग करेंगे, लेकिन उसके लिए राइट ग्रिड ऑप्शन ऑन करना होगा। चलिए, तो नेक्स्ट इसमें जो टूल है इनको ऐसे हम जनरली ये जो टूल लिया, इस टूल से अगर मैं ड्रैग करता हूँ कुछ भी नहीं होगा, जस्ट एक नॉर्मल आर्ट बोर्ड में जैसा ऑब्जेक्ट अभी रखा हुआ था वैसे ही डिस्प्ले करेगा ये। तो इसको एग्जैक्ट इसी थ्री डी व्यू में मूव करना हो तो उसके लिए हम यूज करेंगे नया टूल है पर्सपेक्टिव सिलेक्शन टूल। यहाँ से टूल लेंगे पर्सपेक्टिव सिलेक्शन टूल, और हमारा जो डायरेक्शन है लेफ्ट डायरेक्शन, उस लेफ्ट, लेफ्ट डायरेक्शन में हम इसको मूव करना चाहते हैं। जैसे मैं ये पोर्शन लेना चाहता हूँ, दोनों लेना चाहूँ तो दोनों ले सकता हूँ, दोनों अलग अलग भी लेना चाहूँ तो अलग ले सकता हूँ। जैसे मैंने ये किया, ऑल्ट के साथ ड्रैग करके लेता हूँ ताकि ओरिजिनल अपना वहीं रहे और हम उसके डुप्लीकेट को, हम उसके डुप्लीकेट को यहाँ पे प्लेस करा सके। इस वॉल की तरफ हमने ये प्लेसमेंट दिया और इसी टूल से जो पर्सपेक्टिव ग्रिड सिलेक्शन टूल है इसी से हम इसकी साइज कंट्रोल कर सकते हैं, हाइट बढ़ा सकते हैं, विड्थ की तरफ जा सकते हैं। तो विड्थ की तरफ वैसे जाएगा जैसा इसका पर्सपेक्टिव में दिखा रहा है, ग्रिड में जो दिखा रहा है उस तरीके से ये जाएगा इस तरह से। नेक्स्ट अब हमें चेंज करना है व्यू, तो हम यहाँ आएंगे और इसी टूल से पर्सपेक्टिव सिलेक्शन टूल से इसका डायरेक्शन चेंज करेंगे। नाउ सेलेक्ट दिस वन, इसको हम सेलेक्ट करके ऑल्ट के साथ ड्रैग करेंगे, ये देखिए उसी वे में जाएगा। Control plus zoom in, zoom in करते हुए इसी टूल से इसकी साइज और इसकी पोजीशनिंग हम चेंज करेंगे। यहाँ से इसकी मैं हाइट बढ़ा देता हूँ, इसके बराबर ले लेता हूँ। स्नैपिंग ऑप्शन स्मार्ट ग्रिड का ऑप्शन ऑन है, इस वजह से ये इन ग्रिड को स्नैप करते हुए चलेगा। चलिए, तो ये तो हुई बात इसकी। अब हम आते हैं टॉप में इसके जो कंगूरे टाइप बना हुआ है या जो पैरापेट वॉल बना के ये दिखाना है, तो इसको हम ये लेना चाहें तो वो भी हम ऐसे ले सकते हैं। ड्रैग करेंगे, अभी जैसे राइट साइड का हमने सेलेक्ट कर रखा है तो हम ये राइट साइड का ये, ये वाला ग्रिड ले लेंगे, ऑल्ट के साथ ड्रैग करेंगे सिलेक्शन पर्सपेक्टिव सिलेक्शन टूल के हेल्प से, और यहाँ प्लेस करने के बाद में इसको जूम करते हुए control plus zoom in, zoom in, maximum zoom in, जितना आप जूम करना चाहें एज आराम से मूव कर सकें उतना हम इसको जूम करेंगे और सेलेक्ट करके प्लेस देंगे, प्लेसमेंट देंगे। देन रिसाइज करेंगे इस तरह से जहां तक हमने ले रखा है। हाइट भी हम ऐसे कंट्रोल कर सकते हैं लाइक दिस, हाइट बढ़ा सकते हैं। थोड़ा अगर गैप दिखाना है तो हम यहाँ से इतना गैप शो कर सकते हैं लाइक दिस। ये हम ऐसे इसको प्लेस कर सकते हैं। नेक्स्ट पोजीशन चेंज करेंगे, यहाँ से लेफ्ट साइड और लेफ्ट वाला पैनल हम यूज़ करेंगे, इसको ड्रैग करेंगे, ऑल्ट के साथ करता हूँ जिससे कि इसके डुप्लीकेट को ही ये मूव करे। सॉरी, थोड़ा जूम कर लेते हैं, दिखाई नहीं दे रहा है, इसको स्ट्रेच कर दिया है मैंने। यहाँ से वापस इसको मूव करेंगे इसके अकॉर्डिंग, और ये पॉइंट हम इसको यहाँ स्नैप कराएंगे इसके। अब देखिए मैंने जो किया था पहले स्नैप ग्रिड पॉइंट के अकॉर्डिंग किया था और उसके बाद में से मूव किया था इतना सा, तो वो भी हम यहाँ पर भी सेम इसी तरह से जूम करते हुए करेंगे, ऐसे इसके अकॉर्डिंग करें या फिर इसके अकॉर्डिंग ले लें, या इसको भी हमें फिर चेंज करना होगा, इसके अकॉर्डिंग ले लेंगे ग्रिड के अकॉर्डिंग, और इन दोनों को एक साथ हम सेलेक्ट करके मूव कर सकते हैं। ये सेलेक्ट किया, इसको सेलेक्ट किया, अच्छा साइज मैंने नहीं किया है तो साइज को भी जितना साइज इसका लिया है यहाँ पर इसका भी साइज वैसा ही हाइट में लेगा। तो देखिए थोड़ा सा चेंज हो गया है हाइट, हमने देखा नहीं, थोड़ा जूम किया, आउटर एंड सेलेक्ट, इसी टूल से मैं इसको थोड़ा सा ले लेता हूँ। इन दोनों को सेलेक्ट करके थोड़ा मूव करना चाहें ऐसे तो मूव कर सकते हैं। अब ये जैसे इससे मूव नहीं होगा, हमें इससे मूव करना होगा, ये दोनों ऐसे, ये फ्री हैंड मूव हो जाएगा। थोड़ा ऊपर लेके बीच में हम हल्की सी पट्टी शो करना चाहते हैं, ग्रिड शो करना चाहते हैं, तो ऐसे हम ये एक व्यू जनरेट हो जाएगा। अब हमें जो साइड के और जो बना रखे हैं, जैसे रोड का मुझे दिखाना है, सामने की तरफ रोड दिखानी है, साइड की तरफ रोड दिखानी है, तो डायरेक्शन चेंज करेंगे सिलेक्शन टूल से, और यहाँ से बॉटम डायरेक्शन लेकर ये जो है इस टूल को, इस, सॉरी इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे, ऑल्ट के साथ ड्रैग करते हुए जो हमारा पोजीशन बॉटम में है वो हम यहाँ से इसको शो करेंगे, ऐसे इतना दिखा देंगे, साइज बढ़ा देंगे, जितना पीछे ले जाएंगे ये उतना बारीक करता हुआ जाएगा, इसको रोड को पर्सपेक्टिव में ले लेगा। ये देखिए, तो साथ साथ में ये ऑब्जेक्ट भी चलेंगे इसके साथ में, देखिए क्योंकि ये ग्रुप किए हुए हैं, यहाँ हमने मैक्सिमम जगह छोड़ रखी थी तो ये यहाँ पर इसको भी इस तरह से जगह छोड़ेगा। चलिए इसको हम थोड़ा सुधारते हैं। इसमें मैं ग्रुप किया हुआ है इन सभी ऑब्जेक्ट को, इन सबको अनग्रुप करने के बाद इनको सेलेक्ट करते हुए जो वार्प टूल है उस वार्प टूल की हेल्प से इनको अंदर की तरफ माइनस करा देता हूँ, ऐसे ऑल्ट के साथ में इनको, sorry and minus minus minus, okay. तो अब ये देखिए कि ये पूरा ग्रुप ऑब्जेक्ट नहीं है, सिंगल ऑब्जेक्ट है। कंट्रोल शिफ्ट जी कर लीजिए ताकि ये पता लग सके भी हमने जो बनाया है वो हट गया है, माइनस हो गया है। अब यहाँ शेपिंग टूल से, एंकर पॉइंट टूल की हेल्प से ये जो ग्रिड, ये जो पॉइंट्स हैं इनको सेलेक्ट करके मैं पर्टिकुलर नीचे की तरफ या इसके बिल्कुल पास में ले आता हूँ, और ऊपर से यहाँ पर भी इसको ये सिर्फ दो नोड, दो एंकर पॉइंट सेलेक्ट करने के बाद इसे ऐसे कर देता हूँ। अब हम इसको प्लेस करते हैं वापस हमारे 3D building के पास में, इसको ट्रैक करेंगे सिलेक्शन टूल से, सिलेक्शन ग्रिड टूल से, एंड ऑल्ट के साथ ड्रैग करते हैं। देखिए अब मैं यहाँ इसको प्लेस करता हूँ एंड then resize करता हूँ।
ये जितना पीछे ले जाएंगे उतना पीछे जाएगा। अब पहले के मुकाबले थोड़ा स्पेस यहाँ पे कम छोड़ा है इसने। तो ये तरीका होता है कि इस तरह से हम इसकी रोड दिखा सकते हैं। दूसरा, अब इस साइड का लेना है तो वही हमने हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल इसीलिए बनाया था कि एक अलग-अलग डायरेक्शन में हमें दिखाना हो तो इसको हम ऐसे शो कर सकते हैं। इसको मैं अभी फिलहाल ग्रुप के ग्रुप ही रहने देता हूँ और सिलेक्शन ग्रिड टूल की हेल्प से इसको ड्रैग कराता हूँ इधर की तरफ। ऑल्ट के साथ ड्रैग कराते हैं, देखिए ये गलत हो गया, ऑल्ट के साथ ड्रैग कराएंगे और इसको प्लेस करेंगे यहाँ से, अभी यहाँ से होते हुए ये कितना पीछे तक लेना है उतना पीछे तक आप इसको ले सकते हैं। ऐसे मूव भी करा सकते हो एरो टूल से के एरो की से, ये देखिए। तो अब थोड़ा बहुत अगर एडजस्ट करना वही इसी टूल से किया जाएगा कि हमें जैसे कंट्रोल करना है इसकी साइज को इसके बराबर लाना है तो ऐसे हम कंट्रोल कर सकते हैं लाइक दिस। तो ये तरीका हुआ। अब जैसे इसमें स्टेप्स बनाने हैं, जैसे यहाँ पे मुझे दो स्टेप देने हैं, इधर की तरफ दो स्टेप देने हैं, तो रेक्टेंगल टूल सेलेक्ट करेंगे। और उससे पहले perspective grid सिलेक्शन टूल से हम यहाँ पे उसको सेलेक्ट करेंगे, राइट साइड की ग्रिड हमें राइट साइड में बनाना है या ग्राउंड पे बनाना है, तो मैं इसका ये ग्राउंड ही मोड रहने देता हूँ और रेक्टेंगल टूल से यहाँ पे ऑन स्क्रीन इसी पे ही बना देता हूँ, अलग से नहीं बना करके इस पे मैं बना देता हूँ। भाई यहाँ से यहाँ तक मुझे एक स्टेप का ये ट्रेड मैंने लिया। अब वर्टिकल मुझे बनाना है तो वर्टिकल में ये मैं सेलेक्ट करूँगा एंड देन उसके बाद इसी रेक्टेंगल टूल से मैं इसका ये वर्टिकल पोजीशन ड्रॉ करूँगा। ऐसे कलर थोड़ा चेंज कर देते हैं, थोड़ा सा इसको लाइट वे में ले लेते हैं या इसको डार्क कर देते हैं, ऐसे थोड़ा सा डार्कनेस कम करते हैं, 90 डिग्री कर देते हैं और इसका हम डार्कनेस लेवल 50% पर ले आते हैं, कुछ इस तरह से। अब एक और स्टेप हमें लेना है तो इसी को मैं डुप्लीकेट करता हूँ ऑल्ट के साथ ड्रैग करके और यहाँ नीचे इसके साथ स्नैप करा देता हूँ और इसी टूल से थोड़ा नज़दीक जाके कंट्रोल प्लस स्पेस बार से इसको यहाँ लेता हूँ। फिर इसी तरह से इसको ड्रैग कराऊंगा, डुप्लीकेट करूँगा और इसको यहाँ प्लेस कर दूंगा। अब ये जो पोर्शन है, ये पोर्शन को अगर हमें खाली करना है तो इसके लिए ये देखो ये थोड़ा गड़बड़ हो गया, इसको मैं वापस इसके बराबर लेता हूँ, इसको इसके साइड में ऐसे ले लेता हूँ। अब चेंज करेंगे डायरेक्शन, डायरेक्शन टूल से left position, draw a rectangle from this point to end point, ये इस तरह से हम यहाँ ड्रॉ कर देंगे। अब देखिए ये पीछे नहीं जा रहा है तो कंट्रोल शिफ्ट ब्रैकेट की हेल्प से हम इसको बैक साइड में ले लेंगे। ये देखिए control shift I to hide all perspective grid. तो इस तरह से हम एक थ्री डी व्यू या आइसोमेट्रिक व्यू बना सकते हैं perspective grid टूल की हेल्प से। That's all for this session.